आईए संगीत अन्जली म्यूजिक स्कूल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आज मैं शास्त्रिय संगीत के लिए एक वीडियो रखने जा रहा हूँ और इसमें मैं राग भूपाली में एक बंदिश बताने जा रहा हूँ पहले के वीडियो में राग भूपाली में मैं सरगम गीत रखा था जो कि बहुत लोगों ने पसंद किया और बहुत से लोग उसको प्राक्टिस करके वो मुझे सुनाए भी कुछ लोग और वो लोग उसे अच्छी तरह तयार कर रहे हैं और धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं तो मैं उसी क्रम में आज जो वीडियो रखने जा रहा हूँ इस बार मैं हार्मोनियम पर बजा कर ये बंदिश बता रहा हूँ तो शायद आप घर में दोनों तरह से प्राक्टिस कर सकते हैं जो लोग हार्मोनियम बजा के प्राक्टिस करते हैं वो भी बजा सकेंगे और जो लोग बिना हार्मोनियम बजा कर गाते हैं तानपूरा से गाते हैं वो भी इसे गा सकते हैं तैयार कर सकते हैं तो मैं सज़ेस्ट यही करूँगा कि बिना हार्मोनियम के प्राक्टिस करने की कोशिस करें गले में बिठाने की कोशिस करें आईए शुरू करते हैं ये राग भूपाली में बंदिश है और अभी जो मैं गाने जा रहा हूँ ये बंदिश मैं 2002 में कंपोज किया था lyrics लिखा था सरगम जो है सरगम गीत पहले से ही है जो मैं पहले से ही इसे गा रहा था और ये सरगमगीत के रूप में ही सभी लोग सिखाते थे तो मैं इस सरगमगीत को चुकि सभी बच्चों को सिखाता था तो मुझे ऐसा लगा कि अगर इस पर मैं कोई शब्द रख दूँ तो बच्चों को सिखाने में बहुत ही अच्छा होगा तो मैं इस पर सरस्वती वंदना के शब्द लिख दिया हूँ उसे मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो ये खास कर बच्चों के लिए बहुत अच्छा है बाद में मैं रागभुपाली के दूसरे बंदिश भी मैं रखूंगा जो बंदिश महफिल में या थोड़े प्रोफेशनल होने पर गाया जा सकता है ये छोटे बच्चों के लिए है वैसे प्रोफेशनल भी गा दे तो क्या कोई खराब नहीं है परन्तु ये बच्चों के लिए बंदिश है तो बहुत ही सरल है अभी मैं C-sharp से बता रहा हूँ और इसके बाद एक और वीडियो मैं डालूंगा जिसमें इसी को फिर मैं G-sharp से बताऊंगा जो लेडिज के लिए और छोटे बच्चों के लिए उप्युक्त होगा ठेक है अभी मैं male voice के लिए गा रहा हूँ यहां से राग भूपाली का पहले मैं आरो अबरो और सरगम गीत बता चुका हूँ एक बार फिर से मैं आरो अबरो आपको दिखा रहा हूँ सारे गा पाधा सा साधा पा गरे सा यह है आरो अबरो और पहले भी मैं वीडियो में बोला हूँ आरो अबरो को सरल ना समझें और आरो अबरो को मतलब बहुत समय मैं देखता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स आरो अबरो को कोई महत तो नहीं देते जबकि मैं कहता हूँ कि आरो अबरो पूरे राग के लिए काफी है अगर आप आरो अवरो की तैयारी टेकनिकल तरीके से अच्छे ढंग से कर लें तो समझे आपकी राग की तैयारी हो गई बस उसमें बंदिश सीखें और पूरे राग को आप का सकते हैं तो इसके लिए भी मैं एक वीडियो एक दिन बनाऊंगा क्यों मैं ऐसा कहता हूँ कि आरो अवरो ही सब कुछ है राग के लिए ठीक है अभी मैं आगे बढ़ रहा हूँ इस पर ये देखिए सरगम था सासाधापागरे सारे गापागादापागाआ अब मैं इस पर शब्द गा करके सुनाता हूँ आपको क्योंकि सरगम पहले कर चुका हूँ तो आप अगर चाहें तो सरगम के वीडियोज को सुने पहले सरगम की तैयारी करें अच्छे से और फिर इस पर नमन करूँ पर इस पर शब्द पर आए ये देखिए दाहीनी नामान करूँ मैं वीडिया दाहीनी दूसरी लाइन सरगम था गपधासा रेसा धापा सापधाप गरेसा शब्द है पहली लाइन को भी मैं किलियर कर दूँ आपको नमन करूँ मैं विद्या दाहीनी दूसरी पंक्ती है श्वेत वसन और हंस वाहीनी ये है अस्थाई का शब्द एक बार मैं फिर से दोनों पंक्ती को दो दो बार गा रहा हूं आप ध्यान से सुनें नमन करूँ मैं विद्या दाहीनी नमन करूँ मैं विद्या दाहीनी श्वेत वसन और हंस वाहीनी श्वेत वसन और हंस वाहीनी नमन करूँ मैं विद्या दाहीनी आईए अब अंतरा करते हैं अंतरा का जो सरगम है वो है अगर आप तैयार कर लिये हैं तो जानी रहे हैं फिर भी मैं एक बार दोहरा देता हूं गागा पधाप सासा धाध सारे गारे सा पहली लाइन और दूसरी लाइन है गागा रे सारे रे साधा सासा धाप गारे सा इस पंति को एक बार ही गाना है लेकिन मैं फिर भी एक दो बार गा कर आपको फिर बताता हूं गागारे सारे रे साधा सासा धाप गारे सा ठीक है अब इस पर हम शब्द गाते हैं हे माता हे माता मेरी विनती सुन लो ज्यान भरो अज्यान हारी नी अब इसे इस पर बिठाते हैं हे माता मेरी विनती सुन लो हे माता मेरी विनती सुन लो ज्यान भरो अज्यान हारी नी एक बार फिर से ज्यान भरो अज्यान हारी नी ठीक है अब इसे थोड़े से स्पीड में मैं चारो पंक्ती को गा करके सुनाता हूं नामन करूं मैं विद्या दाहिनी श्वेत वसन और हंस वाहिनी श्वेत वसन और हंस वाहिनी नामन करूं मैं विद्या दाहिनी नामन करूं मैं विद्या दाहिनी हे माता मेरी विनती सुन लो हे माता मेरी विनती सुन लो ज्वेत विद्या दाहिनी नामन करूं मैं विद्या दाहिनी नामन करूं मैं विद्या दाहिनी तो ये हो गया छोटा खया beginners के लिए तो इस में फिर इस बंदिश के बाद जब आप इस बंदिश को मैं ये जरूर कहूंगा कि बंदिश को तयार करें केवल याद ना करें यह हर हमेशा मैं कहता हूं क्योंकि मैं देखा हूँ कि student लोग उसे importance नहीं देते हैं तयार करने को importance नहीं देते हैं वो सोचते हैं कि चलो बंदिश याद हो गई तो हो गया सारे गामा पाधा निसा मैं अभी हाल फिलाल में किसी एक व्यक्ती से सुना था वो मुझे लिखे भी थे कि मैं सारे गामा पाधा निसा बजाना जान गया हूँ harmonium पर harmonium पर बजाना जान जाने से हम गायक नहीं बन सकते हमें उसे अच्छी तरह practice करनी पड़ेगी गले में जब उतरता है गले में जब वो तयार होता है तब जाकर उसे हम कहते हैं तयार होना जैसे ये नमन करूँ है सबसे पहले तो सासाधपगरेसारे जो मैं आपको पहले बताया था उसको कैसे तयार करते हैं उसमें मैं बताया भी हूँ साजाधपगरेसारे गापगदापग तो अभी हार्मोनियम बजा के मैं गा रहा था ये देखे तो इस तरह से उसे तयार करना है फिर बंदिश को देखे अभी slow में मैं पहले गाया था इस तरह गाया था अभी देखे शुएत वसन और हम सवाहिनी इस तरह तयार करते हैं तो जब इस पीर में हम तयार करते हैं तो फिर उसे थोड़े slow पीर में भी गाके फिर उसमें तान कर सकते हैं आवाज की जब तयारी हो जाती है तो हम उसमें बहुत कुछ कर सकते हैं जैसे तो कुछ भी कर सकते हैं पिर आ की तयारी है तो आवाज की तयारी पर ध्यान देना है याद करने पर नहीं याद तो तुरत हो जाता है जब आप किसी लाइन को दस बार पंदरा बार पढ़ते हैं तो यो याद हो जाती है लेकिन याद करने से उसमें परफेक्शन नहीं आता है याद करने के बाद ही प्रैक्टिस शुरू होता है जब तक आप याद कर रहे हैं तब तक वो प्रैक्टिस नहीं कहलाता है तब तक उसे याद करना कहते हैं जब याद हो जाती है उसके बाद उसपे प्रैक्टिस करते हैं उसे और तयार करने के लिए ठीक है न? तो इस पर आप ध्यान दें और रागभूपाली के इस बंदिश को आप तयार करें बाद में मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें रागभूपाली के कुछ तांस मैं रिकॉर्ड करूंगा केबल तांस उसमें मैं एक पंती गा करके उसके साथ मैं केबल तांस जो है सो रिकॉर्ड कर दूंगा और स्वर्विस्तार की जहां तक बात है, राग भूपाली का स्वर्विस्तार मैं किसी एक वीडियो में थोड़ा सा किया हूँ, बहुत अधिक नहीं, लेकिन थोड़ा सा किया हूँ, आपके समझने के लिए बहुत सरल तरीके से, बहुत सिंपल तरीके से मैं उसे गाया हूँ और उसे अघर सुने राग भूपाली स्वर्विस्तार मेरे खाल से वीडियो है तो उसे आप देखें तो स्वर्विस्तार भी समझ सकते हैं उसको आलाप कहते हैं तो राग का जो format है वो आप पूरा समझ सकते हैं इससे, आरो अवरो, आलाप, फिर बंदिश, और फिर तान, ये राग का एक format आप जो है सीख जाएंगे, और फिर उसमें advanced होने के लिए, professional होने के लिए तो बहुत कुछ सीखने की जरूरत होती है, उसके लिए हमें किसी गुर at yahoo.com पर, मेरी सारी classes जो है, सो online होती है, और बिल्कुल face to face, उसमें कोई recording का चकर नहीं है कि आपको मैं recording दे दिया और आप उसे सुन करके याद कर रहे हैं, नहीं, मैं face to face सिखाता हूं, जब आप सीखने लग जाते हैं, जब आप समझने लग जाते हैं, तब मैं आपको को practice करने के लिए वो संभव है, परन्तु पहले मैं ये जरूर देखता हूं कि आप उसे अच्छी तरह समझ गया या नहीं, ठेक है, चलिए, मैं आप से विदा लेता हूं इसमें, अगले वीडियो तक और फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, किसी और गाने को लेकर या शा कमेंट्स करना भी ना भूलें, कमेंट्स जरूर करें, जो भी आपको फील होता है, आप जैसा उसे समझ पाते हैं, आपको कठिन लगता है मेरा समझाना, वो लिखें, अच्छा लगता है समझाना, वो लिखें, निश्चित रूप से अपना कमेंट जरूर दें, जिससे मैं आगे जितने भी वीडियोज बनाओं मैं उसमें उन बातों का भी ध्यान रख सको ठेक है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद